चलिए तो दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से wifistudy चैनल पर, changing the way of learning. wifistudy is a part of Unacademy. नमस्कार, एक बार बताएं आवाज आ रही है आप सभी को? ठीक है, आज का टॉपिक बहुत शानदार है, environment ecology के सारे अपडेट हम आज करने वाले हैं। जैसे कि आपको पता है कि मैं सात बजे पूरी एक ऐसी सीरीज करा रहा हूं जिसमें हम सब चीज़ें अपडेट कर रहे हैं। बेसिकली यही क्वेश्चन जो है जो हम टॉपिक वाइज कर रहे हैं ये आपको पेपर में ज़्यादा देखने को मिलते हैं। ये ऐसे क्वेश्चन हैं जो आपको जो है कॉमन हिस्ट्री पॉलिटी ज्योग्राफी में से नहीं मिलेंगे, है ना, हमें इनको अलग से करना पड़ेगा, एफर्ट्स करने पड़ेंगे, तो वो हम सात बजे करते हैं। शेयर करना वीडियो को सारे के सारे। कल का टॉपिक पहले ही बता दे रहा हूँ, आर्ट एंड कल्चर का होगा, ठीक है। तो कल का भी मैंने टॉपिक रखा, आर्ट एंड कल्चर का टॉपिक बेहतरीन टॉपिक है। परसों का भी टॉपिक है इकोनॉमिक अपडेट्स का। तो सारे टॉपिक ठीक है बैक टू बैक सात बजे चल रहे हैं। अपना काम है कि हम एक बार अपडेट मार लें, उसके बाद रिवीजन करेंगे, पहले सीखना है हमें, ठीक है। तो environment ecology के टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। एक बारी बताओ आवाज आ रही है? सभी बताएं एक बारी। चले तो फिर स्टार्ट कर रहे हैं। एक बारी बता दो आवाज आ रही है, कमेंट बॉक्स पे लिख डालो जल्दी से, है ना। और बाकी टाइम इतनी देर में आपको इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ सो that कि सारे बच्चे इतने में कनेक्ट हो जाए, फिर क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। टेस्टथोन का हिस्सा बनिए, एसएससी रेलवे का स्कैन कोड यूज करके जुड़ सकते हैं, एसएससी नोट्स यूज करें, एसएससी मिशन का हिस्सा बने, सब्सक्राइब कर सकते हैं आप। कोई भी डाउट हो अनअकैडमी आज डाउट पे पूछें, और स्पेशल सेशन हमेशा अवेलेबल है दोस्तों। ये टाइमिंग सुबह दस बजे की है, प्लस कोर्स आप ले सकते हैं। देखो टेलीग्राम चैनल पे जरूर जुड़ो, क्योंकि आपको पता है मैं पीडीएफ हंड्रेड परसेंट दे रहा हूँ, मैं तीन क्लास करा रहा हूँ, तीनों क्लासेस की पीडीएफ आपको दे रहा हूँ, और एक वर्ल्ड अफेयर की शॉर्ट वीडियो की पीडीएफ जो है वर्ल्ड अफेयर्स का वीडियो टेलीग्राम पे लिख सर्च कर लेना, मिल जाएगा आपको, ठीक है। बाकी आपके लिए रेज हैंड का ऑप्शन है, अनअकैडमी का एक लाइट Subscription भी ले लेना प्रैक्टिस के लिए, LIVEAMAN कोड पे पचपन परसेंट डिस्काउंट पे मिल रहा है। बाकी एक फुल पैल फुल जो बैच है ना आठ सितंबर, यानी कि आज इसे लाइव कर दिया है, आज ही सॉरी कल इसे लाइव कर देंगे, सात तारीख है ना, हाँ कल इसे लाइव कर देंगे। सुबह ग्यारह बजे से क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी। शिखर बैच है, टारगेट बैच है, ठीक है। तो प्राइस हाइक होने से पहले Subscription लेना। देखो Subscription लेने का फायदा बहुत होता है, टाइम पे लो, लेकिन एसएससी रेलवे गोल जब आप सिलेक्ट करो, LIVEAMAN कोड सिलेक्ट करके डिस्काउंट लेना। कोड का डिस्काउंट आपको बेनिफिशियल होता है, कोड का डिस्काउंट ले लीजिएगा। चलिए अब हम क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे, ठीक है। जल्दी से जुड़ जाओ सारे के सारे, क्वेश्चन स्टार्ट कर रहे हैं अब हम। एज ऑलवेज मैं आपको ये कहूंगा कि क्वेश्चन अभी थोड़े से डिफिकल्ट होंगे आपके लिए, क्योंकि नया क्वेश्चन है सारा, है ना, टॉपिक ही नया है तो डिफिकल्ट होगा। चलो तो हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने, इस क्वेश्चन का आंसर बताएगा। ओजोन होल जो अंटार्कटिका पे है वो कब डिस्कवर किया गया था, बताइए इस क्वेश्चन। मतलब इसमें हम ecology का, environment का सारा क्वेश्चन खत्म करेंगे। बताइए ओजोन होल जो अंटार्कटिका पे डिस्कवर किया गया था वो कौन से वर्ष में डिस्कवर किया गया था। अच्छा क्वेश्चन है, आंसर क्या है? चलो इस क्वेश्चन का आंसर बताइए, कमेंट करिए।
चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर है दोस्तों कि ये किस दिन डिस्कवर किया गया था? ये 1985 के ईयर में डिस्कवर किया गया था। एक बारी मैं आपको इमेज दिखाता हूँ, ठीक है। जैसे अंटार्कटिका में क्लियर कट एक इमेज है, ये रियल इमेज है जो आपकी ओजोन होल की जिस समय ये देखने को मिला था उस समय की इमेज, ठीक है, है ना। तो 16 मई 1985 में तीन साइंटिस्ट थे ऐसे, ब्रिटिश अंटार्कटिका सर्वे, ठीक है, जो है उनके साइंटिस्ट, ठीक है, ब्रिटिश अंटार्कटिका सर्वे के साइंटिस्ट थे, उन्होंने ये डिटेक्ट किया था कि ओजोन लेयर जो है, ठीक है, उसके बारे में अंटार्कटिका पे, ठीक है, यानी कि साउथ पोल में। तो क्वेश्चन आपको मिल सकता है, तो पूरी डिटेल ध्यान रखना, ये तीन चार सवाल आपको इसमें मिल सकते हैं। किसने डिस्कवर किया था? तो ब्रिटिश साइंटिस्ट जो थे उनके द्वारा डिस्कवर किया था। कितने साइंटिस्ट थे? तीन साइंटिस्ट थे 1985 16 में। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। वर्ल्ड environment डे किस दिन ऑब्जर्व किया जाता है? बताइए आंसर क्या इस क्वेश्चन का। वर्ल्ड environment डे किस दिन ऑब्जर्व किया जाता है? क्वेश्चन बड़ा अच्छा है ये भी, ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? वर्ल्ड environment डे किस दिन ऑब्जर्व किया जाता है? आंसर क्या है? चलो तो जैसे वर्ल्ड environment डे, तो खैर ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन 5 जून इस क्वेश्चन का आंसर है। 5 जून को वर्ल्ड environment डे ऑब्जर्व किया था, पूरा इसका डिटेल जानते हैं, ठीक है। वर्ल्ड environment डे किसने स्टार्ट किया था? तो यूनाइटेड नेशन environment प्रोग्राम के द्वारा जो है इसे स्टार्ट किया गया था 5 जून को। जब पहली बार स्टार्ट हुआ था तब ईयर था 1973। हालांकि इस समय हमेशा हर साल जो है इसे ऑब्जर्व किया जाता है, ठीक है, लेकिन पहली बार का क्वेश्चन जरूर मिलता है कि कौन से वर्ष में, तो 1973 में यूएनईपी के द्वारा जो है इसे ऑर्गेनाइज किया गया था। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आ सकता है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। अर्थ समिट कौन ऑर्गेनाइज करता? बड़ा अच्छा क्वेश्चन के ये सारे क्वेश्चन पेपर में आने लायक है भाई, हर एक क्वेश्चन की एक वैल्यू है कि हाँ आ सकता है पेपर में डायरेक्ट। बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? अर्थ समिट किसके द्वारा ऑर्गेनाइज किया जाता है, है ना? आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइए। कल हमने ब्रांड एम्बेसडर का पूरा टॉपिक कवर कर लिया था, किसी ने नहीं देखा तो देख लेना, ठीक है। वैसे सेशन में मजा आ जाएगा ब्रांड एम्बेसडर का <laughs> सेशन देखोगे तो। तो इस क्वेश्चन का आंसर यूएनसीडी। अब यूएनसीडी की पहले फुल फॉर्म जानो, ठीक है। देखो यार यूनेस्को नहीं है आंसर, अरे यार यूनेस्को कहाँ से आंसर हो जाएगा? यूनेस्को यूनाइटेड नेशन का ये जो इकोनॉमिक सोशल जो है वो अलग है, कल्चर के ऊपर है वो, है ना। environment की बात हो रही है, अर्थ की बात हो रही है। तो United Nation Conference on Environment and Development इस क्वेश्चन का आंसर है। इसके द्वारा जो है पहला अर्थ समिट रायो डी जेनेरिया ब्राजील में 1992 में किया गया था। अच्छा क्वेश्चन है कि भाई जो पहला अर्थ समिट हुआ था ना, ठीक है, वो रायो डी जेनेरियो में ब्राजील में किया गया था, बड़ा फेमस है ये, ठीक है। और किसने किया था? यूएनसीईडी के द्वारा किया गया था। ये क्वेश्चन ऐसा है कि ऑप्शन देख के बच्चा गलत जरूर करता है, ठीक है, ऑप्शन का ध्यान रखना, ये क्वेश्चन जो है गलत नहीं होना चाहिए, अच्छा क्वेश्चन है बहुत ज्यादा। चलिए बताइए, where is the secretariat of conference on biological diversity? बताइए इसका सेक्रेटेरिएट क्या है? कॉन्फ्रेंस ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी जो है इसका सेक्रेटेरिएट कहाँ पे? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है?
कमेंट करिएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। कॉन्फ्रेंस ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी जो है इसका सेक्रेटेरिएट कहाँ पे है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताइएगा। चलो, तो इस क्वेश्चन का आंसर है मॉन्ट्रियल, इस क्वेश्चन का आंसर, ठीक है, ध्यान रखना, ठीक है, है ना। चलिए, तो इस क्वेश्चन का आंसर है मॉन्ट्रियल, इस क्वेश्चन का answer conference on biological diversity, ठीक है, मॉन्ट्रियल इस क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। Secretariat of conservation of biological diversity Montreal Canada में। मॉन्ट्रियल कनाडा में और भी चीजें हैं, जैसे एविएशन से संबंधित हेडक्वार्टर है यहाँ पे, तो आपको कभी-कभी किसी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन के हेडक्वार्टर के बारे में भी सवाल मिल सकता है ना, तो ये उनमें से एक है जिसका सवाल मिल सकता है। मॉन्ट्रियल कनाडा में एविएशन से संबंधित भी हेडक्वार्टर है, इसके भी हेडक्वार्टर हैं बायोलॉजिकल लेबोरेटरी के, ठीक है, बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी के। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, थोड़ा सोच समझ के आंसर लगाना, ठीक है। For which of the following reason it is necessary to secure the large area of forest? बताइए फॉरेस्ट एरिया को सिक्योर करने का रीजन क्या है, मतलब किस वजह से जो है ऐसा किया जाता है। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिएगा। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिए। चलिए, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर है इकोलॉजिकल बैलेंस, इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है, क्या है आंसर, इकोलॉजिकल बैलेंस इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। जैसे अब ये है इकोलॉजिकल, देखो यार फॉरेस्ट एरिया किस लिए, फॉरेस्ट किस लिए चाहिए, ये कहा जाता है कि पूरे अर्थ का, ध्यान रखना, ठीक है बेटा, बिल्कुल इंपॉर्टेंट है, पूरे अर्थ का कितने परसेंट जो है फॉरेस्ट होना चाहिए अगर इकोलॉजिकल बैलेंस बनाए रखना, बताइए कोई सवाल बता सकता है जवाब? पूरे अर्थ का कितने परसेंट लैंड जो है फॉरेस्ट होना चाहिए अगर इकोलॉजिकल बैलेंस बनाए रखना है। ऑप्शन मैं नहीं दे रहा, डायरेक्ट आंसर बताओ कितने परसेंट होगा। ये पेपर में क्वेश्चन आया हुआ है, कितने परसेंट फॉरेस्ट होना चाहिए पूरे अर्थ का अगर इकोलॉजिकल बैलेंस बनाए रखना है। आंसर क्या होगा इस क्वेश्चन का, पता है किसी का आंसर नहीं पता? चलिए तो मैं इसमें आंसर बता रहा हूं कि इट मस्ट बी 33%, ठीक है, इट मस्ट बी 33% अगर इकोलॉजिकल बैलेंस बनाए रखना है। ये क्वेश्चन आ चुका है, ठीक है, 33% इतना तो पास होने के लिए भी चाहिए होता है, समझ रहे हो। तो क्वेश्चन आपको मिलेगा इस पे। मेरा टेलीग्राम चैनल पीडीएफ के लिए यूज करना। बताइए एयर पोल्यूशन कंट्रोल एक्ट कब लाया गया था? बहुत प्यारा क्वेश्चन, ठीक है, मतलब ये, ये वीडियो अगर आपने कर ली ना, जो आपका environment ecology का जो टेंशन है, बहुत सारे एग्जाम्स है जिसमें environment ecology का क्वेश्चन आ रहा है अलग से, वो क्वेश्चन सारा इस वीडियो में कवर होगा, कल मैं आर्ट एंड कल्चर का लाइव वीडियो लेके आऊंगा, उसमें आर्ट एंड कल्चर पूरा कवर होगा कि हाँ भाई आर्ट एंड कल्चर का सवाल इससे बाहर नहीं आएगा, ठीक है। तो हम टारगेट रख रहे हैं कि हाँ हर वीडियो में कुछ ना कुछ बेहतर होना चाहिए। 1981 में एयर पोल्यूशन कंट्रोल एक्ट लाया गया था, ठीक है। देखो ये डेट जो है ना कि भाई 29 मार्च को लाया गया था, ये इतना जरूरी नहीं है। एयर पोल्यूशन को प्रिवेंट करने के लिए, कंट्रोल करने के लिए ईयर का ध्यान रखना। क्वेश्चन ईयर पे आपको मिलता है और ये क्वेश्चन बहुत बार आया है कि भाई कौन से ईयर में एयर पोल्यूशन एक्ट लाया गया था। कोई कहेगा, सर उसके बाद और भी तो एक्ट आए हैं, तो बेटा 1986 का एक्ट है वो, लेकिन environment का एक्ट है, ठीक है। कुछ ecology के एक्ट हैं, कुछ environment के एक्ट हैं, कुछ एयर के एक्ट हैं, कुछ वाटर पोल्यूशन के एक्ट हैं, तो सारे एक्ट के क्वेश्चन आपको आज हम करा देंगे, कवर हो जाएगा आज, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, अर्थ का सबसे बड़ा इकोसिस्टम क्या होता है? बहुत प्यारा क्वेश्चन, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? अर्थ का जो सबसे बड़ा इकोसिस्टम है वो क्या होता है, जल्दी से बताइएगा, है ना। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? पेपर में क्वेश्चन बनने, इनमें से जितनी भी ये जो वीडियोस ला रहा हूं ना, इनमें से क्वेश्चन बनेगा। आप समझ लो हम पूरा कवरेज ऐसे ही करा देंगे। जब हिस्ट्री पॉलिटी ज्योग्राफी स्टार्ट करूंगा ना 7 बजे ही, तब भी ऐसे ही करूंगा कि वो वीडियोस ना पर्टिकुलर चैप्टर की होंगी कि हाँ यार प्रेसिडेंट पे क्वेश्चन ज्यादा आता तो प्रेसिडेंट का क्वेश्चन होना चाहिए सर, ठीक है। तो, तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? बायोस्फीयर, ऑब्वियसली। अब सिंपल सा है, ये लिथोस्फीयर है, ये हाइड्रोस्फीयर है, ये एटमॉस्फेयर है, तो इन तीनों का जो कॉम्बिनेशन है ये है बायोस्फीयर। ये इन सबसे अगर कॉम्बिनेशन में देखा जाए तो सबसे ज्यादा होगा, ठीक है, वर्ल्ड ओशियन, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कमेंट करिएगा। Uh, due to growing demand of which of the following product tropical forest are being damaged? बताइए ट्रॉपिकल फॉरेस्ट जो है, ठीक है, किस वजह से डैमेज हो रहे हैं, इस क्वेश्चन का आंसर। अच्छा इसमें ना एक ऑप्शन और दे रखा था क्या, देखो अब इसमें क्या है कि जैसे इसमें एक हाइड्रोस्फीयर ऑप्शन में दे रखा है, ठीक है, और एक ऑप्शन में दे रखा है बायोस्फीयर, तो इसमें क्या आंसर लगना चाहिए, बायोस्फीयर ही लगेगा इसका आंसर, ठीक है, बायोस्फीयर ही लगाना। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, बायोस्फीयर ही लगेगा क्योंकि उसमें हाइड्रोस्फीयर ऑप्शन में दे रखा है और हाइड्रोस्फीयर में बहुत कुछ आता है। चलिए आंसर क्या इस क्वेश्चन का बताइए, ट्रॉपिकल फॉरेस्ट जो है डैमेज हो रहे हैं किस वजह की डिमांड से, किसकी डिमांड की वजह से बताइए, पोर्क की डिमांड से, मीट की डिमांड से, बीफ की डिमांड से, बताइए क्या आंसर होगा सही आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, क्वेश्चन का आंसर बताना, बड़े अच्छे क्वेश्चन है यार, पेपर में डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं इस टाइप के। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, इस क्वेश्चन का आंसर है बीफ की डिमांड से। ये बहुत कॉमन सी बात है कि ट्रॉपिकल फॉरेस्ट से जो है बीफ प्रोडक्शन जो है ज़्यादा मिलता है, उसकी वजह से डिफॉरेस्टेशन किया जा रहा है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए हाँ जी, इसमें से हमारा जो, जैसे मान लो कोई सा भी इकोसिस्टम, इकोसिस्टम के बहुत सारे उदाहरण हैं। अब सवाल ये पूछा गया है कि इकोसिस्टम पे सबसे ज्यादा नेगेटिव इंपैक्ट, लीस्ट इफेक्ट, अच्छा इधर लीस्ट लिखा है, which one has the least effect, सबसे कम इफेक्ट किसका पड़ता है? इधर लीस्ट इफेक्ट का पड़ा है, ज्यादा का नहीं बोला, लीस्ट इफेक्ट का पड़ा है। क्वेश्चन थोड़ा सा खतरनाक है, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन, कमेंट करिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताइए। सर तो आंसर है विंड, ऑब्वियसली, है ना, बड़ी सिंपल सी बात है। इकोसिस्टम में विंड का इंपैक्ट नेगेटिव ज्यादा नहीं होता, या फिर अगर होगा तो थोड़ा बहुत होगा। मान लो विंड साइक्लोन में कन्वर्ट हो गया तब थोड़ा सा इंपैक्ट पड़ता है, अदरवाइज विंड से कोई नुकसान होता नहीं है, ठीक है। टेम्परेचर वेरिएशन से होता है, सनलाइट की कंडीशन से होता है, वाटर की अवेलेबिलिटी कम है ज़्यादा, इससे डिपेंड करता है, है ना। तो इस क्वेश्चन का आंसर ये है, बताइए आंसर क्या है, what is the ecological system interacting all the living being and the relationship. ये सीधा एक डेफिनेशन है, ये सीधा एक डेफिनेशन है कि इकोलॉजिकल सिस्टम में कौन सा टर्म है जिसमें सारे लिविंग बीइंग इंटरेक्ट करते हैं, तो आंसर क्या होगा। अब ये मैं वही चीज बता रहा हूं, ठीक है, लिथोस्फीयर, हाइड्रोस्फीयर, एटमॉस्फेयर, आंसर क्या होना चाहिए बताइए, आंसर क्या है इस क्वेश्चन, कमेंट करो। अब ये ये क्वेश्चन का आंसर क्या होगा कि जैसे इसमें ये जो लोकेशन है इधर ही तो इंटरेक्शन होता है बेसिकली, है ना, इधर ही तो इंटरेक्शन होता है बेसिकली, तो इस क्वेश्चन का आंसर ये है, ठीक है। बायोस्फीयर में सब कुछ जो है अवेलेबल होता है। इसमें से कौन सा renewable source of energy, comment करिएगा आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, कौन सा रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी है। एक बार हमने अगर ये चैप्टर खत्म कर लिया ना, उसके बाद अपना ये क्वेश्चन जो है इधर से पार हो जाएगा, ठीक है, हमारा ये क्वेश्चन इसमें से पार हो जाएगा। बताइए आंसर क्या इस क्वेश्चन का। चलो तो आंसर क्या इस क्वेश्चन का, इस क्वेश्चन का आंसर है देखो हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर, बाकी atomic power, thermal power, natural gas, ये सब रिन्यूएबल एनर्जी नहीं है, लेकिन हाइड्रो पावर जो है रिन्यूएबल एनर्जी है। बेटा नेचुरल गैस रिन्यूएबल एनर्जी है, तो नेचुरल गैस अगर रिन्यूएबल एनर्जी होती तो फिर टेंशन क्यों होती थी कि सीएनजी खत्म हो जाएगा एंड मैनी मोर थिंग्स। तो आंसर हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है। ऐसे और भी बहुत सारे सोलर एनर्जी एंड ऑल है ना, तो बड़ा आसान क्वेश्चन है ये तो, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, मरीन नेशनल पार्क जो है कहाँ पे, इसमें मतलब इसमें से कौन सा लोकेशन जो है मरीन नेशनल पार्क कहाँ पे लोकेटेड है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, मरीन नेशनल पार्क कहाँ पे लोकेटेड है, इस क्वेश्चन का आंसर बताइए, कमेंट करिएगा। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, मरीन नेशनल पार्क कहाँ पे लोकेटेड है। ये तो आसान है यार क्वेश्चन।
चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर बताइए, मरीन नेशनल पार्क कहाँ पे लोकेटेड है? तो इस क्वेश्चन का आंसर है गल्फ ऑफ कच्छ में, ठीक है। गल्फ ऑफ कच्छ जो है यहाँ पे मरीन नेशनल पार्क जो है लोकेटेड है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, आ, इसकी जो लोकेशन है ना, इसमें गल्फ ऑफ कच्छ में भी जो बेसिकली देवभूमि द्वारका डिस्ट्रिक्ट जो है ना वहां पे है, ठीक है। इस पे क्वेश्चन आपको मिल सकता है कि भाई कौन सी लोकेशन है, डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, तो देवभूमि। बेटा कल भी सात बजे क्लास जो होगी ना वो आर्ट एंड कल्चर की होगी, ठीक है। कल भी जो क्लास होगी ना आर्ट एंड कल्चर की होगी, ठीक है, तो आपको क्वेश्चन मिल सकता है, है ना। चलिए देखिए, जैसे ये मरीन नेशनल पार्क है गल्फ ऑफ कच्छ में है, ठीक है, गल्फ ऑफ कच्छ की देव देवभूमि जो द्वारका डिस्ट्रिक्ट है वहां पे है। तो ये कौन से वर्ष में जो है अनाउंस किया गया था as a marine national park, तो ध्यान रखना, ठीक है, ये 1980 में अनाउंस किया गया था, 1980 में अनाउंस किया गया। बेटा एयरफोर्स का एग्जाम हो, डिफेंस का, एसएससी, रेलवे, कोई भी एग्जाम हो, क्वेश्चन आपको इस वीडियोस में से मिलेगा। आपका environment and ecology का टॉपिक तो आना है ना, मैं टॉपिक वाइज क्यों करा रहा हूँ, क्योंकि हर एक बच्चे का सब्जेक्ट जो है ना, टॉपिक जो है वो मैटर करता है, ठीक है, कि भाई environment ecology का क्वेश्चन आना है तो उसके लिए तो हम एक वीडियो कवर कर सकते हैं ना, आर्ट एंड कल्चर का कल हो जाएगा वीडियो। चलिए आंसर क्या इस क्वेश्चन, ग्रीन हाउस इफेक्ट, ठीक है, what is the cause of green house effect, किस वजह से होता है ग्रीन हाउस इफेक्ट, आंसर क्या इस क्वेश्चन का, तो ग्रीन हाउस इफेक्ट किस वजह से होता है, तो आंसर इस क्वेश्चन कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है, ध्यान रखना कार्बन डाइऑक्साइड से ग्रीन हाउस इफेक्ट होता है। और बहुत कॉमन सी बात है कि कार्बन डाइऑक्साइड हमारे अर्थ पे 60% जो है ग्रीन हाउस इफेक्ट करता है। ऐसा नहीं सिर्फ कार्बन डाइऑक्साइड ही करता है, उसके अलावा और भी, even methane gas is also the reason, C H four, ठीक है, ग्रीन हाउस इफेक्ट का कारण है, ठीक है, और भी बहुत सारी चीजें हैं जो ग्रीन हाउस इफेक्ट करती है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, बताइए भीतरकनिका वर्ल्ड हेरिटेज साइट है और ये कहाँ पे लोकेटेड है, भीतरकनिका नेशनल पार्क, ठीक है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर। भाई गुड इवनिंग, गुड इवनिंग, जल्दी से आंसर बताओ पहले, ठीक है, क्वेश्चन बताओ आंसर क्या होगा, Bhitarkanika national park world heritage site है और कहाँ पे, ठीक है, शेयर भी करना बढ़िया से, है ना। और जो जिसको Subscription लेना हो, जो नया बैच आ रहा है आठ सितंबर का कल का, उसके लिए ले सकता है अमन इलेवन कोड या LIVEAMAN कोड यूज करके, दोनों में से कोई सा यूज कर लीजिए, ठीक है। आंसर है उड़ीसा, इसके बारे में जानते हैं, क्वेश्चन अच्छा है, ठीक है। भीतरकनिका नेशनल पार्क ना एक कंजर्वेटिव एरिया भी है, ठीक है, तो यूनेस्को का पार्ट है, कंजर्वेटिव एरिया है, कंजर्वेटिव मतलब इसका ध्यान रखा जाता है कम्युनिटी के द्वारा, ठीक है। और उड़ीसा लोकेशन में है, उड़ीसा में है, तो हेरिटेज साइट है, फेमस सन टेम्पल जो है इसी के नियर बाय सन टेम्पल आपने सुना होगा, ठीक है, भीतरकनिका के नियर बाय है सन टेम्पल और फेमस है बहुत ज्यादा। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है।
आ, ये हो गया क्वेश्चन, अभी कराया मैंने क्वेश्चन, ठीक है। बताइए रेन वाटर स्टोरेज अगर करते हैं तो उसका क्या फायदा होता है, बहुत कॉमन सी बात है, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताएगा। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का कि बेनिफिट, ठीक है, पता है इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, बेनिफिट क्या है। देखो बहुत ही आसान क्वेश्चन है, रेन वाटर हार्वेस्टिंग जो होती है, सॉरी रेन वाटर स्टोरेज जो है, उससे क्या बेनिफिट होते हैं। अब इसमें वैसे एक ही ऑप्शन सही है, बताइए ए ऑप्शन सही है क्या? चलो तो ये ग्राउंड वाटर लेवल को रिचार्ज करता है, बड़ी सिंपल सी बात है, बाकी सारे ऑप्शन रिड्यूस द स्कारसिटी, अरे बारिश के पानी से पानी थोड़ी पीने लग जाओ यार, बारिश का पानी है चलो एक गिलास पानी भर के पी लेते हैं, ये है आपके भी जीवन में ऐसा है या करे हुए हैं कुछ, नहा लोगे तो समझते हैं हम, ठीक है, गोरे हो जाओगे ऐसा सुना होगा, ठीक है, लेकिन पियोगे थोड़ी, स्कारसिटी मतलब पानी की कमी, पीने की। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, चल तो एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, Which of the following ecosystem cover the largest area. अभी ये, अब इस क्वेश्चन का आंसर सही हो सकता है, ठीक है। अब पहले मैंने उसका आंसर अलग बताया था, अब मैं इधर आंसर बताऊंगा कि इस क्वेश्चन का आंसर मरीन इकोसिस्टम है, क्योंकि इधर स्पेसिफिक दे रहा है, इधर स्पेसिफिक आपको दे रहा है, तो मरीन इकोसिस्टम लार्जेस्ट एरिया घेरता है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर ये है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, बड़ा अच्छा क्वेश्चन ये पेपर में आ चुका है, बहुत सारे पेपर में, प्रोजेक्ट टाइगर, ठीक है। वैसे आप ध्यान रखना कि सबसे लार्जेस्ट इकोसिस्टम का क्वेश्चन आपको ऑप्शन में मरीन ही देगा, ठीक है, बायोस्फीयर भी रेयर ही देगा, मरीन देगा, तब आंसर सही होगा, ठीक है। तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइएगा। चलो तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, आंसर है 1973। बहुत अच्छा क्वेश्चन, इसकी डिटेल जानते हैं, ठीक है। देखिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने प्रोजेक्ट टाइगर को 1 अप्रैल 1973 को लॉन्च किया था, ठीक है। ये पूरी दुनिया का सबसे बड़ा इनिशिएटिव है, ठीक है। ये अभी तक का भी लार्जेस्ट स्पीसीज कंजर्वेशन इनिशिएटिव है पूरी दुनिया का। अगर आपसे ये भी सवाल पूछा जाता है, ठीक है, कंजर्वेशन किया भी है, ठीक है, अगर ये भी सवाल पूछा तो पूरी दुनिया का सबसे लार्जेस्ट स्पीसीज कंजर्वेशन इनिशिएटिव कौन सा है, तो वो हमारा प्रोजेक्ट टाइगर ही है। 1973 ईयर का क्वेश्चन बहुत बार आया है। मोस्ट स्टेबल इकोसिस्टम कौन सा है सबसे ज्यादा, बेटा पीडीएफ सागर मिलेगी टेलीग्राम पे, Aman sir wifistudy, simple सा है, अपना टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, क्लासेस भी आती रहेंगी, वर्ल्ड अफेयर की वीडियो का पीडीएफ भी डाल दूंगा, इसका पीडीएफ कितने बजे, रात को 10 या 11 बजे के बीच में आपकी सारी पीडीएफ आ जाती हैं। टेलीग्राम पहले ज्वाइन, पहले ज्वाइन कर लेना। चल तो आंसर इस क्वेश्चन का मोस्ट स्टेबल मरीन है, ठीक है, ओशियन इकोसिस्टम जो है स्टेबल होता है, पानी में ही शांति है, है ना।
समझ रहे हो? तो बहुत सारे अदर टेरिस्टेरियल जो हैं वहां पे शांति कम है, जमीन पे तो वैसे भी कम शांति है, पानी के अंदर कितनी शांति रहती है ना। चलिए एक क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? मैक्सिमम बायोडाइवर्सिटी किसकी है? बहुत बेसिक सी बात है भाई, बायोडाइवर्सिटी मतलब पेड़ पौधे, फ्लोरा फोना सब कुछ होगा, है ना। सबसे ज्यादा किसमें होगा इनमें से बताइए, कहाँ पे मैक्सिमम बायोडाइवर्सिटी होगी? बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? इस क्वेश्चन का आंसर है ट्रॉपिकल रीजन, ठीक है, ट्रॉपिकल रीजन इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर है ट्रॉपिकल रीजन। अब इसके बारे में समझते हैं कि जैसे ये अर्थ का पूरा सिस्टम है, आर्कटिक जोन, आर्कटिक जोन इधर जो है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कैप्रिकॉर्न, तो ये जो दो पॉइंट है ना, इनमें जो है डाइवर्सिटी ज्यादा होती है, और कारण इसका यह है कि बारिश ज्यादा होती है, इस एरिया में बारिश ज्यादा होती है। जब भी आप कभी देखेंगे, जैसे इंडिया का भी थोड़ा सा पोर्शन इसमें आता है, तो बारिश एनुअल रेनफॉल बहुत ज़्यादा होने की वजह से और बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर और बारिश और धूप दोनों एक साथ जहाँ पे होती है वहाँ पे खलिहान जो है ज़्यादा होते हैं, हरियाली ज़्यादा होती है। तो इस क्वेश्चन का आंसर ये है, ठीक है। Of the solar energy coming to earth what actually percentage, देखो बड़ा बड़ा बेसिक है, जो सूरज की किरणें जो एनर्जी के रूप में आती हैं अर्थ पे, तो वो प्लांट को कितने परसेंट मिलती है? बहुत आसान क्वेश्चन है, बहुत ज्यादा बेसिक क्वेश्चन। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? बेटा कल आर्ट एंड कल्चर स्टार्ट करेंगे, फिर इकोनॉमिक अपडेट स्टार्ट करेंगे, तो ऐसे धीरे धीरे टॉपिक बढ़ रहे हैं अपने, ठीक है। जो हमारे टॉपिक हैं वो टॉपिक वाइज जो हम कंटेंट पढ़ रहे हैं ये ज्यादा अच्छा कंटेंट रहेगा आपके लिए। तो आंसर इस क्वेश्चन का ओनली, अच्छा इधर लिखा हुआ मोर देन टू परसेंट, तो ध्यान रखिएगा आप इधर ना, इसका आंसर ना यार एक सेकंड रुकिए, इसका आंसर ना एक परसेंट ऑप्शन में दिया होता है, ठीक है। तो मोर देन टू परसेंट सही आंसर नहीं होगा, इट्स ओनली वन परसेंट, हमेशा वन परसेंट ही ऑप्शन में दिया होता है। ऐसे इसने बहुत ज्यादा कंफ्यूज कर दिया, ऐसे घुमा के ऑप्शन देके, ठीक है। लेस देन वन भी नहीं होता, आप सिंपल सा ध्यान रखो, इट्स वन परसेंट। क्या? इट्स वन परसेंट और वन परसेंट से ज्यादा, दो परसेंट से ज्यादा नहीं होता, ये भी ऑप्शन गलत है, ठीक है। दो परसेंट से ज्यादा भी नहीं होता, ठीक है, एक ही परसेंट होता, बस आपको इतना याद रखना है। और उसके बाद एक परसेंट से आगे टेन परसेंट जाता है, टेन परसेंट का लो जो है फॉलो होता है, तो आप एक परसेंट याद रखना, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, एल नीनो क्या है? एल नीनो और ला नीनो, ठीक है, दो वर्ड है, एक है ला नीनो और एक है एल नीनो, ठीक है। क्या आंसर सही है? बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, क्वेश्चन डिफिकल्ट है थोड़ा सा। हम जब टॉपिक पढ़ रहे हैं ना तो टॉपिक का पूरा एकदम ना कंप्लीट कर देंगे, एकदम बराबर कर देंगे बात।
चलिए, तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? इस क्वेश्चन का आंसर है वार्म ओशन करंट, इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है। तो देखिए अब मैं आपको इसके बारे में थोड़ा बहुत समझा देता हूँ। ये जो साउथ अमेरिका है ना, साउथ अमेरिका और इसके इधर ना पेरू करंट है, ठीक है, इसके ऊपर वार्म करंट होता है, नीचे ठंडा होता है। तो ये जो लोकेशन है ना, यहाँ से एल नीनो जो है प्रोड्यूस होता है। ऐसे ही लालिनो जो है ऑस्ट्रेलिया की तरफ है, ठीक है, ध्यान रखना। लालिनो का कंसेप्ट ऑस्ट्रेलिया का कंसेप्ट है और एल नीनो का कंसेप्ट नो साउथ अमेरिका का कंसेप्ट है, ठीक है। तो दोनों में से कोई सा भी ऑप्शन आपको मिल सकता है, ठीक है। फॉरेस्ट कवर रिडक्शन का कारण क्या? बहुत बेसिक सी बात है, हमारे फॉरेस्ट कैसे कम हो रहे हैं, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। अरे बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, कमेंट करिए आंसर क्या है। डियर डाल तो मैं दूं, ठीक है, एनोटेशन वाला पीडीएफ, लेकिन ना फिर उसमें बच्चे बहुत सारी इंफॉर्मेशन छोड़ देते हैं। हम तो ऐसा नहीं कि सब में सर्कल लगा दें, सब में सर्कल नहीं लगाते हम। चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? इस क्वेश्चन का आंसर राइजिंग पॉपुलेशन, जितना आबादी बढ़ेगा, बड़ी कॉमन सी बात है, पॉपुलेशन बढ़ेगा, लोगों के रहने के लिए जगह चाहिए। शहर में सारे नहीं रह सकते तो सारे जंगल की ओर जाएंगे, वहां पे शहर बनाएंगे। तो सिंपल सा बहुत बेसिक सी बात है, पॉपुलेशन बढ़ रही है उसका ही कारण ये है। बिगेस्ट सोर्स, बड़ा अच्छा क्वेश्चन, पूरी दुनिया में जो पॉल्यूशन का सबसे बड़ा कारण है वो क्या है? पूरी दुनिया में पॉल्यूशन का जो सबसे बड़ा कारण है वो क्या है बताइए? पूरी दुनिया में जो पॉल्यूशन का सबसे बड़ा कारण है वो क्या है? कमेंट करिए आंसर क्या है। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है यार ये भी। अच्छा, तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, है ना? सर तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? आंसर इस क्वेश्चन का सीवेज एंड गार्बेज। अब देखो होता क्या है, बच्चे लगाते हैं ऑटोमोबाइल इलेक्ट्रिसिटी जो है इस क्वेश्चन का आंसर ऐसा लगाते हैं बच्चे कि भाई गाड़ियों से हो रहा, नहीं, एक्चुअली इतना गाड़ियों से नहीं हो रहा है जितना सीवेज और गार्बेज से होता है। इस क्वेश्चन का आंसर जो है ये सही है आंसर, ठीक है। ध्यान रखना कि जो सबसे ज्यादा पॉपुलेशन है वो सीवेज और गार्बेज से होता है, ठीक है। आप कंसीडर करेंगे अभी गाड़ियां तो इतना भी ज्यादा पॉल्यूशन नहीं फैलाती हैं, अगर आप देखोगे तो हर एक शहर में एक सीवेज गार्बेज की दिक्कत की वजह से जो है पॉल्यूशन ज्यादा हो रहा है, ठीक है। 80% पूरी दुनिया का पॉल्यूशन। अब हम इंडिया में कहें कि इंडिया में सीवेज पॉल्यूशन है तो भाई इंडिया में भी बहुत है, ठीक है। और, और बहुत सारे ऐसे देश हैं जहाँ पे मतलब ड्रेनेज की इतनी प्रॉब्लम है कि सारा पॉल्यूशन ही उसका है। पता है आंसर क्या इस क्वेश्चन का? इकोसिस्टम जहाँ पे स्पीसीज डाइवर्सिटी ज़्यादा होती है, अगर मैं इन चार इकोसिस्टम की बात करूं तो डाइवर्सिटी कहाँ पे ज़्यादा होगी इनमें से, बताइए। चार इकोसिस्टम की बात करूं तो डाइवर्सिटी कहाँ पे ज़्यादा होगी इनमें से?
बताइए। जैसे अब ये डाइवर्सिटी की ज़्यादा की बात हो रही है तो भाई कोरल रीफ में ज़्यादा डाइवर्सिटी है ना। कोई कहे कोरल रीफ में कैसे सर? भाई इक्वेटोरियल रीजन में होते हैं, डेजर्ट में डाइवर्सिटी हो नहीं सकती, पानी के अंदर इतनी भी ज़्यादा डाइवर्सिटी नहीं होती, ठीक है। कोरल रीफ होते हैं इक्वेटोरियल रीजन में, जहाँ पे बारिश और सब कुछ, ऑस्ट्रेलिया के साइड में जो कोरल रीफ होंगे वहाँ पे डाइवर्सिटी ज़्यादा है। क्वेश्चन मुश्किल है, ठीक है, ध्यान रखना इस पे क्वेश्चन। कोरल रीफ का एक इमेज है, ठीक है। Tropical rain forest, equatorial rain forest यहाँ पे होते हैं, इस वजह से यहाँ पे डाइवर्सिटी होती है ज़्यादा, ठीक है। तो ध्यान रखिए, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए आंसर क्या इस क्वेश्चन का ये है, सुनामी किस वजह से आती है बताइए। अच्छा क्वेश्चन, सुनामी किस वजह से आती है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिए, सुनामी किस वजह से आती है। चलो तो सुनामी किस वजह से, obviously earth below ocean floor जो है उसमें से अगर थोड़ा सा जो है हलचल होगी तो जो पानी है वो ऊपर नीचे होगा, उसकी वजह से सुनामी आएगी, ठीक है। और ऑप्शन बहुत सारे हैं लेकिन आंसर इस क्वेश्चन का ये, सुनामी बहुत खतरनाक आई थी जब दुनिया में सुनामी आई थी, ठीक है, तो इंडोनेशिया और ये सब शहर तो बह गए थे पूरे, मतलब सबसे खतरनाक थे, बहुत ज़्यादा बड़ा लॉस हुआ था सुनामी से। इंडिया का first national action plan climate change का कब रिलीज हुआ था, ये है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बहुत ज़्यादा, ठीक है। बताएं आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। इंडिया का जो सबसे पहला national action plan climate change के ऊपर रिलीज किया गया था वो कौन से वर्ष में रिलीज किया गया था, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ये कौन से वर्ष में, तो आंसर इस क्वेश्चन 2008 में, ठीक है, 2008 में ये सब देखो। अब ये भी चीज ध्यान रखना कि 30 जून को ये जो है किया गया था, ध्यान रखना इस national action plan climate change के अंदर 8 आते हैं, ये 8 मिशन है, आठों मिशन का नाम याद रखना, ठीक है। 8 मिशन है टोटल, कितने नेशनल मिशन है क्लाइमेट चेंज को लेके, 8 मिशन है, क्वेश्चन आपको मिल सकता है, ठीक है। ये तो आपको ठीक है ईयर बताया, 8 मिशन के नाम, जैसे national water mission, national mission for sustainable habitat, national solar mission, ये सारे N P, N A P C C में आते हैं। तो इधर 8 तो जो वैल्यू है ये याद रखनी है, ठीक है। पहला प्रोटोकॉल सीएफसी गैसेस को बैन करने के लिए कौन सा था, बताइए। अच्छा क्वेश्चन है, आसान है वैसे ये क्वेश्चन, ठीक है, हाँ जी, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइएगा कि भाई सीएफसी को जो है बैन करने के लिए क्लोरोफ्लोरोकार्बन जैसे जो है ozone layer depletion and all बढ़ता जा रहा है, तो उसको बैन करने के लिए सबसे पहला प्रोटोकॉल कौन सा था?
जो मैं टॉपिक पढ़ा रहा हूँ ना, आप बस ये मान के चलो कि आपने अगर ये सारी टॉपिक की सीरीज कवर कर ली, आप सबसे बड़ा एडवांटेज ले लेंगे। हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी तो चलो कॉमन चीज़ है, सबको आती है यार, कर ही लेते हैं। ये टॉपिक नहीं करते हैं बच्चे, इनको रिवाइज, इनको याद करो, ठीक है। मॉन्ट्रियल इस क्वेश्चन का आंसर, क्वेश्चन यहाँ से मुश्किल होता है, ठीक है। तो भाई जो हमारे रेफ्रिजरेटर में से सीवीएफसी गैसेस यूज की जाती है ना, उसको रोकने के लिए अच्छा क्वेश्चन है, ईयर भी पूछा जाएगा। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल कनाडा में लाया गया था 1987 में, इस ईयर को याद रखेंगे हम, ठीक है, इस ईयर को याद रखेंगे, ये पहला प्रोटोकॉल है। फोकस इस पे रखना, ईयर पे ध्यान रखना। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल सब जानते हैं, ईयर पे क्वेश्चन आता है। इट्स 1987, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए। फर्स्ट बायोटेक पार्क लॉन्च किया गया, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, यूपी में करंट अफेयर इंपॉर्टेंट है कि भाई फर्स्ट बायोटेक पार्क लॉन्च किया गया यूपी में, बनाया गया कौन सी सिटी में, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन बताएं, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताओ, ठीक है। आज थोड़ा ना ह्यूमिडिटी थोड़ी सी ज्यादा लग रही है, आज थोड़ा हीटअप सा हो रहा माहौल एकदम से बढ़िया आज। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, इस क्वेश्चन का आंसर लखनऊ, लखनऊ इस क्वेश्चन का आंसर, बहुत सारे लोग लखनऊ से होंगे तो भाई ये लखनऊ में है। ये बायोटेक पार्क जो है उत्तर प्रदेश में बनाया गया, भारत का सबसे पहला, ठीक है। इस पे क्वेश्चन आ सकता है। ये सेंटर और स्टेट दोनों ने मिलकर बनाया है, जैसे सेंटर की तरफ से डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी है और जो उत्तर प्रदेश सरकार है उसने भी जो है इसमें अपना योगदान दिया है। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आ सकता है, ठीक है। Not included under the in situ conservation, आसान है क्वेश्चन, ठीक है। इसमें से कौन सा पूरा समझेंगे। एक्स सेतु क्या होता है, एक्स सेतु क्या होता है और इन सेतु क्या होता है, पहले आप आंसर बताएं इसमें से कौन सा ओड वन आउट है। ये अलग ही दिख रहा है, ठीक है, ये अलग ही दिख रहा है। इसमें जो आपको बोटेनिकल गार्डन है ना, ये ऐसा दिख रहा है कि मतलब कुछ बनाया हो खुद से, है ना। तो ये इन सेतु, इन सेतु वो होता है जो होता है नेचुरल टाइप, ठीक है, खुद से बना हो। तो जैसे अगर मैं बात करूं जो बोटेनिकल गार्डन, जोलॉजिकल पार्क, ये एक्स सेतु है, ठीक है। ये जो है ना ये एक्स सेतु है, बनाए गए हैं, ये एक्स सेतु है, बनाए गए हैं। Even aquarium, fish aquarium is an ex situ, fish aquarium जो होता है वो भी एक एक्स सेतु होता है क्योंकि वो बनाया गया है। और बाकी तीन जो है वो इन सेतु है क्योंकि वो नेचुरल है, बायोस्फीयर नेचुरल है, ठीक है, सेंचुरी नेचुरल है, है ना। तो इस पर क्वेश्चन आपको मिल सकता है। एक और क्वेश्चन देखिए, environment में क्या क्या होता है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या जल्दी से बताएंगे। Environment includes which of the following, comment करिएगा आंसर क्या है इस क्वेश्चन का।
अच्छा, तो environment include which of the following, तो आंसर इस क्वेश्चन का अबायोटिक और बायोटिक दोनों कंपोनेंट होते हैं, है ना, है ना। चलिए आंसर क्या इस क्वेश्चन का जल्दी से बताइएगा। जैसे बहुत बेसिक है यार, ठीक है, ये सारे आपको ना क्वेश्चन ये भी मिलता है, ध्यान रखना कि कौन सा अबायोटिक कंपोनेंट है। तो ये जो है ना ये अबायोटिक कंपोनेंट, हीट, बारिश होना, प्रेसिपिटेशन, सनलाइट, और ये जो है बायोटिक कंपोनेंट है, एनिमल, बैक्टीरिया, मशरूम, प्लांट, ये बायोटिक कंपोनेंट है, ठीक है। और इसमें एयर और सॉइल ये दोनों के दोनों अबायोटिक और बायोटिक दोनों है, ठीक है। तो क्वेश्चन आपको इनमें से ही मिलता है कि कौन सा इसमें से अबायोटिक है या कौन सा, ठीक है, बायोटिक है। तो क्वेश्चन आपको इसमें से भी मिल सकता है। एक और क्वेश्चन देखिए, United Nation conference climate change को लेके जो सीओपी 21 हुआ था, बड़ा फेमस हुआ था, सीओपी 21 कहाँ पे हुआ था बताइए? सीओपी 21 कहाँ पे हुआ था, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, बताइए सीओपी 21 कहाँ पे हुआ था, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। चलिए बेटा बताओ आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। अच्छा, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कोई ज्यादा मुश्किल क्वेश्चन नहीं है विकास भाई। देखो जो भी बच्चा है ना, मेरे हिसाब से पूरा वीडियो, देखो हमारा वीडियो का ड्यूरेशन बढ़ता जा रहा है, सात बजे की वीडियो का ड्यूरेशन बढ़ा हुआ है, सुबह की करंट अफेयर का ड्यूरेशन बढ़ा हुआ है। इसका तो जो है ये है कि हमें टॉपिक खत्म ही करना पूरा, क्योंकि इसके बाद मैं environment ecology का वीडियो नहीं लेके आऊँगा, सिंपल सा है। तो हमें पूरा कवरेज करना है एक ही वीडियो में, तभी तो मैं कह रहा हूँ कंप्लीट अपडेट है पूरा। पेरिस है, सबसे बड़ा क्लाइमेट जो है कॉन्फ्रेंस माना जाता है सीओपी का, नवंबर में हुआ था, ठीक है। तो ये एक अच्छा क्वेश्चन रहा था उस समय का, अभी भी मैं भी आ सकता है। आप बस इतना याद रखो सीओपी इक्कीस कहाँ पे हुआ था, सीधा याद रखना सीओपी इक्कीस कहाँ पे हुआ था, पेरिस में हुआ था, ठीक है, बहुत प्रसिद्ध सीओपी माना जाता है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए आंसर क्या इस क्वेश्चन का। Which of the following animal can live for the longest duration without drinking water. बड़ा कॉमन सी बात है, बिना पानी पिए कौन सा जानवर जो है सबसे ज्यादा समय तक रह सकता, ठीक है, बहुत कॉमन सी बात है ये तो। अच्छा, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? अच्छा, तो इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है, कंगारू रैट इस क्वेश्चन का आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिएगा। अच्छा देखो यार, अब ये जो है ना, अब इसमें क्या है कि ठीक है, वक्त और जज्बात दोनों बदल गए, ठीक है, जैसे अभी एशिया कप में बदले हमारे, ठीक है, समझ रहे हो। कैमल लगाने वाले बहुत बच्चे हैं, लेकिन जो कंगारू रैट है ना, कैमल भाई रह सकता है, मानते हैं रह सकता है, कितना, एक महीना ज़्यादा से ज़्यादा, दो महीना, तीन महीना, ठीक है। लेकिन ये जो कंगारू रैट है ना, बहुत यूनिक सा सवाल है, क्वेश्चन गलत भी होना था, ठीक है, मतलब फिरकी वाला क्वेश्चन था ये। दस साल तक एक चूहा, ऐसे चूहे को कभी पानी पीते हुए देखा है?
कभी पीते हुए देखा, मतलब चूहे के सामने आप पानी रख देना एक बारी, वो पी जाए तो ठीक है, फिर क्वेश्चन को चेंज कर देंगे, ठीक है। वैसे कंगारू रेट जो है 10 साल तक पानी नहीं पीता, रिक्वायर्ड नहीं होता इसे। इंडिया का first national centre for marine biodiversity जो है ये कौन सी सिटी में, इस क्वेश्चन का आंसर है जल्दी से बताइए। मतलब पीते हुए तो सर हमने ऊंट को भी नहीं देखा। चल तो आंसर क्या इस क्वेश्चन का, आंसर क्या इस क्वेश्चन का, देखिए इंडिया का first national centre for marine biodiversity जो है जामनगर में, ठीक है, जामनगर में क्वेश्चन आ सकता है, थोड़ा सा डिटेल जानते हैं। इनोग्रेट किया गया 2011 में, पीपीपी मॉडल पे इसे इनोग्रेट किया गया, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मॉडल है जिसमें रिलायंस इंडस्ट्री सरकार के साथ मिलकर इसे बनाई थी, ठीक है, ध्यान रखना। इंडिया का पहला national centre for marine biodiversity था, जामनगर में इसे स्थापित किया। क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए रिलायंस इंडस्ट्री इसे हैंडल कर रही थी। Radiant energy receive by the earth from the sun is called as, बड़ा आसान है, सन से जो रेडिएंट एनर्जी अर्थ तक आती है उसे क्या कहा जाता है, जल्दी से बताइए। जामनगर कहाँ पे, गुजरात में। जामनगर बहुत फेमस है भाई, ठीक है। जामनगर के ऊपर सवाल पूछो, जामनगर कहाँ पे यार, ऐसे तो मत करो, तुम्हें जामनगर नहीं पता। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, आंसर इस क्वेश्चन का इंसुलेशन। इंसुलेशन बड़ी सिंपल सी बात है, अर्थ से जो इधर तक, सन से अर्थ तक जो रेडिएशन आती है उसे हम इंसुलेशन कहते हैं, ठीक है। प्रोसेस को, प्रोसेस पूछा ना, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए। देखो यार इसमें क्या है कि बच्चे क्या करते हैं, ठीक है, इसमें बच्चे क्या करते हैं, इस क्वेश्चन का आंसर लिखते हैं रेडिएशन। इस क्वेश्चन का आंसर बच्चे कुछ रेडिएशन लिखते हैं। अब जैसे एक ने कहा कि सर ए होगा सर, ठीक है, अब ये कह रहा है radiant energy receive by the earth from the sun is called insolation. अब इसमें डेफिनेशन देखो ना, energy receive by the earth is known as incoming solar radiation, और इसको अगर शॉर्ट टर्म में कहें तो इसे हम इंसुलेशन कहते हैं, तो इसलिए इंसुलेशन आंसर लगा रहे हैं, ठीक है, ध्यान रखना। अगर ये सोलर रेडिएशन लिखा होता तो मैं इसे सही कर देता, समझ रहे हो बात को, समझ रहे हो। बहुत सारे बच्चे इसमें बहुत ज्यादा कंफ्यूज रहते हैं। अगर ये, ठीक है, यहां पे लिख देता सोलर रेडिएशन, सिर्फ रेडिएशन की जगह की जगह सोलर रेडिएशन लिख देता तो मैं इस स्टेटमेंट को भी सही कह देता। सोलर रेडिएशन को ही इंसुलेशन कहते हैं, ठीक है, समझ रहे हो, क्योंकि इसमें बहुत कंफ्यूजन होती है, बच्चा गलत करता है तो आगे से मत गलत करना। सोलर रेडिएशन लगे तो सही कर देना, अगर सोलर रेडिएशन ना दे रखा हो इंसुलेशन दे रखा तो ये सही कर देना, दोनों टर्म सेम है, ठीक है, ध्यान रखना। रेडिएशन तो रेडियो एक्टिविटी की भी हो सकती है भाई, समझ रहे हो। एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए। एंथ्रोपोजेनिक बायोम, इसमें से इसका कौन सा एग्जाम्पल है, एंथ्रोपोजेनिक बायोम का एग्जाम्पल कौन सा है, जल्दी से बताइएगा। यही तो चीजें समझनी है टॉपिक वाइज में, हम यही तो चीजें समझेंगे, ऐसे थोड़ी कि मतलब, बस पेपर चल रहा है, अभी पेपर नहीं चल रहा, पेपर जब चलता है आपको पता है मैं स्पीड में कराता हूँ क्वेश्चन।
चलिए बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, कौन सा एंथ्रोपोजेनिक बायोम है इस क्वेश्चन का आंसर बताइए, ऑप्शन कौन सा करेक्ट है, समझेंगे इसके बारे में, व्हाट इज एंथ्रोपोजेनिक। अच्छा, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक, क्रॉपलैंड, ठीक है। अब देखो जैसे अगर मैं बात करूं एंथ्रोपोजेनिक के मतलब ह्यूमन बायोम है, इसका मतलब समझ, एंथ्रोपोलॉजी सुना है, एंथ्रोपोलॉजी सब्जेक्ट है जिसमें इंसानों के बारे में, इंसानों की कौन कौन सी ट्राइब है, कैसे कैसे लोग रहे होंगे, ठीक है। तो ये होता है ह्यूमन बायोम। अब ह्यूमन बायोम का एग्जाम्पल क्या हो सकता है भाई, अ, किसान ने फसल उगाई, क्रॉपलैंड बनाया, तो वो होगा ना, कि, कि, किसान ने या इंसान ने फ्रेश वाटर थोड़ी बना दिया, ग्रास लैंड थोड़ी बना दी, रेन वाटर थोड़ी, फॉरेस्ट थोड़ी बना दिया, समझ रहे हो, ये कंसेप्ट है। तो इस क्वेश्चन का आंसर, ये बड़ा आसान क्वेश्चन था, कंसेप्ट पता होना, टॉप वर्ड का मतलब समझ आना चाहिए, अपने आप क्वेश्चन सही होता है। वर्ल्ड वाइड फंड की स्थापना कब हुई थी, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? सर ये साहिल को ब्लॉक कीजिए। अब बेटा एक दूसरे को उल्टा सीधा मत बोलिए, सीधा बोलिए बिल्कुल, है ना, समझ रहे हो, है ना। तो पढ़ो थोड़ा सा या तो ठीक है, चलिए, नहीं तो मैं क्वेश्चन ले आऊंगा यहाँ पे, टेस्ट वाले क्वेश्चन ले आऊंगा फिर से दोबारा, बच्चे बहुत ज़्यादा आ जाएंगे फिर एकदम से एकदम, क्योंकि फिर उसमें बच्चों को क्वेश्चन के आंसर तो आते नहीं, पेपर वो चल रहा होता मैं कुछ बताता नहीं, तो फिर बच्चे अपने में लगे रहते हैं, तो वो वाली हालत कर दूंगा मैं दोबारा क्लास की, ठीक है, पढ़ लो अभी। द आंसर 1961 इस क्वेश्चन का आंसर है। 1961 जो है इस क्वेश्चन का आंसर है कि देखो जैसे ये ना इस पे क्वेश्चन आता है कि भाई इसका सिंबल क्या है, इट्स रेड पांडा, हालांकि हमने ब्लैक कलर का ले लिया, ब्लैक एंड व्हाइट कर दिया इसे, लेकिन हाँ इस पे क्वेश्चन आता है, ठीक है, कि पांडा इसका वो है। 1961 में इसकी स्थापना हुई, बड़ा फेमस है, ग्लैंड स्विट्जरलैंड में इसके हेडक्वार्टर है, ठीक है। Which the following aquatic plant is effective in preventing the water pollution? Water pollution को प्रिवेंट करने के लिए, रोकने के लिए इसमें से क्या सही रहता है, कौन सा प्लांट, आंसर क्या है इस क्वेश्चन? अच्छा, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों, इस क्वेश्चन का आंसर है वाटर हंसाई। तो ये क्वेश्चन देखो, इसमें हमने इसका इमेज इसलिए लगाया क्योंकि बहुत दिनों से आपको ना क्वेश्चन ही करा रहा हूँ, लेकिन इसका जो है हमें पता नहीं चला अभी तक, ठीक है। तो ऑर्गेनिक मैटर जो प्लांट जो है ये पॉल्यूशन को कंट्रोल करने में हेल्प करते हैं, एक्वेटिक प्लांट है, ठीक है, तो वाटर पॉल्यूशन को कंट्रोल करने में हेल्प करते हैं। आपने बहुत सारी जगह इसे देखा होगा, ठीक है। चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन। डचिंगम नेशनल पार्क कौन सी, अ, जो है प्रजाति के कौन से स्पीशीज के लिए फेमस है, बताइए आंसर। डचिंगम नेशनल पार्क, ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, डचिंगम नेशनल पार्क किसके लिए फेमस है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है।
बेटा वीडियो चलेगी लंबी क्योंकि टॉपिक है ज्यादा, हम करेंगे पूरे। कल आर्ट एंड कल्चर का वीडियो स्टार्ट होगा सात बजे, फुल आर्ट एंड कल्चर खत्म, और क्वेश्चन आना ही आना है यार। आर्ट एंड कल्चर कितना सारा क्वेश्चन आता है, हम कवर कर लेंगे कल, ठीक है। चल तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? आंसर इस क्वेश्चन का ठीक है, हंगुल। ऐसे डचिंगम की बात करें, डचिंगम नेशनल पार्क जम्मू कश्मीर की तरफ है, है ना, तो कश्मीरी स्टैग तो हो गई ना, फेमस है बहुत ज़्यादा, ठीक है। तो hangul Kashmiri stag very famous. चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, वर्ल्ड बायोडाइवर्सिटी डे किस दिन ऑब्जर्व किया जाता है? वर्ल्ड environment डे और बायोडाइवर्सिटी डे के क्वेश्चन को ध्यान रखना, ठीक है, गलत ना करना क्योंकि दोनों कंफ्यूजिंग हो जाते हैं किसी समय पे ना, पेपर में जल्दी होते हैं कंफ्यूजिंग, पेपर में दिक्कत हो जाती है बहुत सारे। सो, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? इस क्वेश्चन का आंसर है बाईस मई, ठीक है, बाईस मई जो है इस क्वेश्चन का आंसर है वर्ल्ड बायोडाइवर्सिटी डे। और किसके द्वारा? International day of biological diversity के नाम से भी इसे जाना जाता है, यूनाइटेड नेशन इसे जो है ऑर्गेनाइज करता है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखेंगे। ये मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, अमन सर wifistudy, क्वेश्चन अच्छे मिल रहे हैं, पीडीएफ आपको देखो मैं इनकी पीडीएफ सारी नाम के साथ भेज रहा हूं, क्यों? क्योंकि मुझे पता है कि एक बार में ये नहीं याद होगा, ठीक है, लेकिन हमें पीडीएफ से रिवाइज करना पड़ेगा और मैं इंडिविजुअल वीडियो डाल रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे टॉपिक हैं भाई, तुम्हें पता भी नहीं अभी कितने टॉपिक तुम छोड़ते हो। तुम कहते हो सिलेबस तुम्हारा कंप्लीट है, तुमने पढ़ लिया कहीं पे, सिलेबस तो अब हो रहा है, ठीक है, सिलेबस बहुत बड़ा है, टॉपिक वाइज अब देखोगे अभी बहुत टॉपिक बचे हुए हैं, सारे कराऊंगा। मैक्सिमम रेट ऑफ डिफोरेस्टेशन, पता ही सबसे ज्यादा डिफोरेस्टेशन कहाँ पे होता है? अच्छा, तो आंसर जहां पे फॉरेस्ट ज्यादा है भाई, जहां पे पैसा ज्यादा वहीं पे खर्चा ज्यादा होगा, समझ रहे हो, सिंपल सा है। ट्रॉपिकल जोन में फॉरेस्ट भी ज्यादा है और वो डिफॉरेस्ट भी ज्यादा होंगे, है ना, सिंपल सा फंडा। चलिए तो ये है लोकेशन जितने भी है, ये और ये वाली, ठीक है। तो ये बहुत बेसिक सी बात है, सबसे ज़्यादा डिफोरेस्टेशन होता है। ये एक सर्वे था, फॉरेस्ट सर्वे आता है, उसमें बताया गया। The following environment support the growth of mangrove. अब मैनग्रोव कैसे, कौन से environment में सेफ रहते हैं? आसान है कुछ, कुछ भी नहीं है इसमें, ठीक है। मैनग्रोव में कैसा जो है वेजिटेशन होता है, ठीक है, उसके हिसाब से। आ, भाई टाइम पे अवकाश है ना। टाइडल फ्लैट्स, देखो आप टाइडल फ्लैट्स, क्योंकि जो मैनग्रोव होते हैं ना, मैनग्रोव में जो प्लांट्स हैं, ठीक है, वो जो है टाइडल फॉर्म में होता है। अगर आप देखोगे सुंदरवन डेल्टा, वहां पे लोकेशन ऐसी ही होगी, ठीक है। तो ये आसान क्वेश्चन है, कोई ज़्यादा दिक्कत है नहीं है, ठीक है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। मतलब टाइडल स्वैम जो होते हैं वो सपोर्ट करते हैं मैनग्रोव को, जैसे सुंदरवन डेल्टा। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इंपॉर्टेंट ग्रीन हाउस गैस बताइए। तो आंसर क्या इस क्वेश्चन का, कमेंट करिएगा।
टाइम पे आया करो। आर्ट आर्ट एंड कल्चर का कल का वीडियो लाइव टाइम पे देखना भाई, क्वेश्चन छोड़ोगे आपको नुकसान होगा, ठीक है। मैं एक बार फुल फ्लेज करा रहा हूँ, मैं आपको जो कोर्स लेके आ रहा हूँ वो कोर्स बहुत बेहतर होने वाला है, कल से लाइव है। कोड यूज करके LIVEAMAN, L I V E A M A N, इस कोड को यूज करके इस कोर्स को आप एक्सेस जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। तो आंसर इस क्वेश्चन का कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड इस क्वेश्चन का ऑब्वियसली कार्बन डाइऑक्साइड जो है environment साठ परसेंट जो है, जो है ग्रीन हाउस गैस का काम करता है। इंडिया का थर्ड रिसर्च स्टेशन अंटार्कटिका में जो बनाया गया था वो किस नाम से? बड़ा अच्छा क्वेश्चन, ठीक है। लास्ट बट नोट, वैसे अभी ये लास्ट नहीं है शायद, देखते हैं वो क्वेश्चन होंगे अभी आज ज्यादा होंगे थोड़े क्वेश्चन। हमने ये वीडियोस पता है कब स्टार्ट करी थी? आज क्या तारीख है? सात तारीख है ना। हमने शायद ये अट्ठाईस अगस्त को स्टार्ट करी थी और हमने अभी तक यहाँ पे आठ से ज़्यादा टॉपिक कर लिए हैं, आठ से नाइन्थ टॉपिक है ये शायद। आप पिछले सात टॉपिक आठ टॉपिक मेरे टेलीग्राम पे देख सकते हो आराम से, ठीक है। वो टॉपिक देखना ज़रूरी है आपके लिए समय पे अगर सिलेक्शन लेना है, और बाकी या फिर आप कोर्स में पढ़े डायरेक्टली जाके, ठीक है। ये कर लेना। आगे अभी नौ दस टॉपिक और आएंगे, अच्छे अच्छे टॉपिक होंगे। आंसर इस क्वेश्चन का भारती। अब कोई है मैत्री, देखो यार दिक्कत क्या है कि आपने इंफॉर्मेशन ली थोड़ा सा छोटी, आपने सिर्फ मैत्री सुना हुआ है, क्वेश्चन लगा दिया। भाई इधर थर्ड कह रहा है मैत्री सबसे पहले में से एक था, मैत्री बड़ा फेमस है, ठीक है। Bharati permanent Antarctica research station है जो इंडिया ने कमीशन किया, it's third research station alongside Maitri. Maitri के बाद जो है इसे बनाया गया है, तो भारती और मैत्री में फर्क है, ठीक है, ध्यान रखना, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, मैक्सिमम बायोडाइवर्सिटी किसमें पाई जाएगी? सीखनी है भाई चीजें, गलत होंगी नहीं तो ऐसे मैत्री लगा गया होगा पेपर में, खुश भी होगे बाहर तक आते आते, मेट्रो तक पहुंचते पहुंचते, घर तक पहुंचते पहुंचते, उसके बाद दुखी हो गए कि यार ये क्या कर दिया, ब्लंडर हो गया। तो मैक्सिमम बायोडाइवर्सिटी जो है ये कहाँ पे है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलिए इस क्वेश्चन फिर बच्चे फिर ब्लेम भी बड़ी जल्दी करते हैं, आ, सर पढ़ाया हुआ नहीं आता। अरे पढ़ो भाई, जो चीज़ पढ़ोगे जाओगे ना सही चीज़ तभी तो आएगा। पूरे वीडियोस देख लो, मैं आपको बता रहा हूँ बहुत काम आएंगे। ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट है ऑब्वियसली, जहां पे बारिश ज्यादा धूप भी ज्यादा होगी। तो जैसे हमारा, अगर मैं बात करूँ साउथ में हमारा जो वेस्टर्न घाट है बहुत ज्यादा हरियाली है वहां पे, ठीक है। मुंबई की तरफ कुछ लोकेशन ऐसी, मतलब बहुत प्यारी लोकेशन है साउथ में जितने भी लोकेशन, क्यों? क्यों ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट है वहां पे। आप आ, क्या बोलते हैं अंडमान निकोबार की तरफ चले जाओ, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट है वहां पे, ठीक है। नॉर्थ ईस्ट में चले जाओ, मेघालय ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट है वहां पे।
चलिए, तो ये अपना टॉपिक हुआ cover, full and final environment and ecology के बेस्ट क्वेश्चन सारे इस वीडियो में है, ठीक है। रिवीजन मार लेना एक बार। Telegram channel Aman sir wifistudy, ठीक है, है ना, सर्च कर लो, जिसमें सबसे ज़्यादा बच्चे कनेक्टेड हो तो उसमें जुड़ना, पीडीएफ के लिए वेट करना। इसके बाद इससे पहले जो आठ वीडियोस डाली है ऐसे ही टॉपिक्स की, नए नए टॉपिक्स की, वो देख लेना, ठीक है। इसको अभी आप ज्वाइन कर लेना, ठीक है, टेलीग्राम चैनल को। आप देखो यार, एक तो सिंपल सी चीज़ है, Subscription लेना बहुत फायदेमंद होगा। आप कल वाले बैच का Subscription जरूर ले, LIVEAMAN कोड से बहुत कम फीस होगी आपकी इस समय, ठीक है। कोड लगाना अपने आप फीस कम हो, यूटिलाइज करना। कल वाला बैच सुबह ग्यारह बजे स्टार्ट होगा, आज रात को ज्वाइन करो, कल सुबह ग्यारह बजे वाले बैच आ जाना, कौन याद कर रहा है, ठीक है। चलिए बाकी ना हम सेशन को जो है ना बढ़िया से शेयर कर दिया करो, ठीक है। चलिए तो फिर मिलते हैं आप सभी से। एंड कर रहे हैं सेशन को, लाइक करें, शेयर करें, चैनल को Subscribe करें और बढ़िया से जुड़ें, ठीक है। कल वाले बैच को जो है, कल वाला जो क्लास होगा वो आर्ट एंड कल्चर का रखा है, पहले से अनाउंस कर दिया है, तो स्किप मत करना, ठीक है। आर्ट एंड कल्चर का रखा है, पहले से अनाउंस कर दिया, स्किप मत करना।